हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त, तो स्वागत है आपका बेस्ट Care Of Pregnancy में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम Seventh Week Of Pregnancy की बात करने जा रहे हैं। इससे पहले के वीडियो में हमने फोर्थ वीक ऑफ प्रेगनेंसी की बात की थी। Seventh Week Of Pregnancy जो होता है ये बेहद ख़ास टाइम होता है, कुछ खास बदलाव होते हैं इस समय बच्चे में, माँ में भी कुछ खास बड़े चेंजेस देखने को मिलते हैं। प्रेगनेंसी रिलेटेड कुछ बड़ी खास सावधान परेशानियां हैं जो माँ को झेलनी होती हैं इस समय। बच्चे में कितना डेवलपमेंट होता है, कितनी ग्रोथ होती है, कितना वेट होता है, वो सारी जानकारी इस वीडियो में हम देंगे। तो वीडियो में हमारे साथ एंड तक बने रहिएगा। अगर आपका सेवन वीक चल रहा है तो ये आपके लिए बेहद खास वीडियो है। प्रेगनेंसी का जो सातवां हफ्ता होता है इसमें बच्चे का जो साइज होता है वो एक सेंटीमीटर तक हो जाता है। बच्चे का चेहरा और जो सिर है वो भी डेवलप काफ़ी हद तक हो जाता है। बच्चे के हाथ और पैर निकलना स्टार्ट हो जाते हैं, बनना शुरू हो जाते हैं। बच्चे के आई लेंस जो होते हैं वो भी डेवलप होने स्टार्ट हो जाते हैं। सेवेंथ वीक जो होता है प्रेगनेंसी का, इसमें बच्चे की हार्ट बीट भी आ जाती है, लेकिन कई बार डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि आठवें हफ्ते में ही अल्ट्रासाउंड कराना चाहिए पहला हार्ट बीट चेक करने के लिए। काफ़ी लोग सेवन वीक में भी कराते हैं और सेवेंटी एट्टी परसेंट केसेस में सेवन वीक तक हार्ट बीट बच्चे की आ जाती है। इसके अलावा माँ के में जो बदलाव देखने को मिलते हैं, जो प्रेगनेंसी रिलेटेड परेशानियाँ जो सेवन हफ्ते में ज़्यादा होती हैं, जैसे कि नोज़िया बार बार होता है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, जल्दी जल्दी बाथरूम जाना, ये चीज़ बार बार होता है सेवन हफ्ते में। आपको अगर वॉमिट की समस्या है, अगर आपको उल्टियाँ बहुत होती हैं तो ये चीज़ कंटिन्यूसली अभी चलेगी आपकी कुछ हफ्ते और। इसके अलावा कमर में दर्द, थकान, कमजोरी और बुझा बुझा रहना, ये सब चीज़ें भी होंगी। या तो भूख बहुत ज़्यादा लगेगी या तो फिर भूख बिल्कुल नहीं लगेगी और शुरुआत में नींद ज़्यादा आती है, कुछ लोगों को नहीं भी आती है, दोनों टाइप के सिम्टम्स होते हैं। तो ये जो सारी दिक्कतें हैं ये माँ को अभी और कुछ हफ्ते आगे भी झेलनी पड़ सकती हैं प्रेगनेंसी से रिलेटेड, जितनी ये अभी मैंने आपको बताई हैं। इसके अलावा बच्चे का जो साइज होता है वो ब्लूबेरी, अगर आपने देखी है तो ब्लूबेरी के साइज का हो जाता है सातवें हफ्ते में। और गर्भस्थ शिशु में यही समय होता है जब हार्ट बीट भी आ जाती है। इसके अलावा जो इस सप्ते हफ्ते में माँ को सावधानियाँ रखनी होती हैं वो अभी आपको आगे भी वही रखनी है जो कि मैंने चौथे हफ्ते में आपको बताई है पिछले वीडियोस में, कि इस समय आपको आपकी डाइट का ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि बच्चे का ग्रोथ आपके स्टार्ट हुई है, बच्चे की हार्ट बीट अभी आपकी आई है और अगर अभी तक आपने अल्ट्रासाउंड नहीं कराया तो बच्चे की हार्ट बीट अभी आगे आनी है। तो अपनी डाइट को बेहद अच्छा रखिए, ज़्यादा भाग दौड़ हेक्टिक शेड्यूल वाला कोई भी काम मत करिए, स्ट्रेस फ्री रहिए, क्योंकि प्रेगनेंसी के जो शुरुआती तीन महीने होते हैं वे बेहद ख़ास होते हैं। अगर इस समय महिला ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं तो अनफॉर्चुनेटली मिस्ड अबॉर्शन, स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन, इस टाइप की चीज़ें भी हो जाती हैं। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा खुश रहिए, तभी आपके बच्चे की अच्छी ग्रोथ होगी और बच्चे का डेवलपमेंट भी अच्छा होगा। डेली दो टाइम दूध लीजिए और कैल्शियम की मात्रा अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा रखिए। आयरन, फॉलिक एसिड और कैल्शियम रिच डाइट लीजिए। तो ये थी खास जो डेवलपमेंट बच्चे का कितना होता है, आप में क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं और क्या सावधानियाँ आपको रखनी है। ये जो खास टिप मैंने बताई है इनका ध्यान रखिए और ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये Seventh Week Of Pregnancy में होती हैं, तो इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखिए और ज़्यादा ट्रैवल मत करिए अभी, क्योंकि जब तक बारह हफ्ते पूरे नहीं हो जाते हैं ट्रैवल बेहद ख़तरनाक हो सकता है शुरुआती प्रेगनेंसी में। और ज़्यादा सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना और ऐसे ट्रांसपोर्ट का यूज़ करना जैसे स्कूटी वगैरह है या फिर रास्ते बहुत ख़राब है, ऐसी जगह अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो इसे भी अवॉइड करिए, क्योंकि शुरुआती तीन महीने में ब्लीडिंग होने के भी ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। अगर अभी भी कुछ आपको जानना है तो वो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई भी आपको ज़रूर मिलेगा। चलिए मिलते हैं हमारे नए वीडियो में किसी नई और बेहद खास जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy.